हसे लोकी है इस वीडियो में हम आगे पढ़ रहे हैं यह टॉपिक हम डिसकस करहें प्रणाउंस और इसमें चार बाते कवर्ण करने वाले हैं इज, एवरी, इढ़र, एड़र इन इढ़र इन चारों को हम क्या बोलते हैं इसमें distributive pronounce बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं? distributive pronounce तो इस topic में हमें ये चारों चीज़े पढ़ने की each कै every कै, either कै, neither कै, इसके ऍलावा हम दो बाते और पढ़ेंगे any और none क्या होता है, ये भी हम cover करेंगे, के any कैया है, और none कै, ये भी हमें cover करना है, तो इस topic में क्या करना है each, every, either, neither, any, none ये छे चीज़े हम कवर करने वाले हैं तो start करते हैं देखो either का मतलब क्या होता है either word का मतलब होता है दो मेंसे एक जिसे ये दो लड़के हैं मान लेते हैं आप कहते हैं कि दोनों मेंसे कोई एक आओ ठीक है ना, आपके साथ चले तो जब दो मेंसे हमें किसी एक को चुनने है तो हम क्या लिखते हैं either यनि कि या तो ये, या ये अगर दो मेंसे किसी एक को चुनने है तो क्या लिखते हैं हम either लिखते है और दो को मना करना है ना ही ये और ना ही ये तो इदर का मतलब क्या होता है दो मेंसे एक को चुनने के लिए होता है इदर और दो को मना करने के लिए होता है नीदर और एनी किसलिए होता है दो से ज़्यादा मेंसे किसी एक को चुनने है मानलो होते हैं दो से ज़्यादा है और आपको इन मेंसे किसी एक को चुनना है किसी एक को चुनना है तो आप कैसे चुनोगे एनी ऐसी दो से ज़्यादा को आपने मना करना है तो क्या होता है नन दो से ज़्यादा को आपने मना करना है तो आप क्या वोलोगे नन तो दोबारा समझते हैं का concept है either का मतलब होता है दो में से किसी एक को चुनना neither का दो को मना करना any का मतलब दो से ज़्यादा में से किसी एक को चुनना none का मतलब दो से ज़्यादा को मना करना जैसे दो डड़के हैं इन दुनों में से अगर मैं किसी एक को चुनता हूंror तो है लो खूंगा इधर ओफ दी पूबॉइज क्या लिखूंगा मैं इधर ओफ दा दू बैज यानि कि दोंो गूर्द में से कोई एक कैस लिखा देगा इधर ऑफ दा टू बोईज occurring Sam него में से कोई एक इसी तरह से अगर मुझे नीदर का मतलब होता है दोनों में से कोई भी नहीं बहुत हो नीदर of the two boys नीदर of the two boys यानि कि दोनों में से कोई भी नहीं ऐसी any का मतलब होता है दो से ज़्यादा में से जब किसी एक को चुनना है मैं बोलता हूँ any of them any of these boys या any of them, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है न, any of these, इन सम्में से कोई एक डड़का, और none का मतलब है, none of these boys, यानि कि इन में से कोई भी नहीं, none of these boys, तो concept क्या है, कि either English में मना हुए दो के लिए, दो में से किसी एक को चुनने, neither बना हुआ है, दो को मना करने के लिए, any होते है, जादा में से, दो से जादा में से किसी एक को चुनने के लिए, none का मतलब दो से जादा को मना करने के लिए, अब ये साब हम practice करते हैं, book में से देखते हैं, क्या का example से इसके माँ सामने, okay, ये हम follow कर रहे हैं book को, तो इसमें हम पढ़ रहे हैं, तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे, each, either, neither, every, ये सब हमें पढ़ने वाले हैं, पहली बात हमें एक और ध्यान रखनी है, कि each, every, either, neither, हमेशा क्या होते हैं, सिंगलर होते हैं, हमें एक और बात क्या समझनी है, कि English में each लिखाए, every लिखाए, either लिखाए, नीधर लिखाए, ये स सब क्या होते हैं? Singular होते हैं. यह पांच words singular होते हैं. None को बाद में discuss कर लेंगे. None दोनों होते हैं. None singular भी होते है, None plural भी होते है. दुबार समझते हैं क्या बोले? अपने यह discussion कर रहे हैं कि English language में यह सारे के सारे words Each, Every, Either, Neither, या Any. यह सब के सब का नेचर क्या होता है? Singular होता है. और जो None होता है, None का नेचर दोनों होता है. Singular भी होता है, Plural भी होता है. Examples लिखते हैं समझा जाएंग. दोकि यहाँ पर लिख है Each of the boys. अब Each किसके लिए? अच्छा अभी हम पहले इधर बढ़ रहे हैं. Each हम ने पढ़ा नहीं है अभी. Either of us. Either of us can do it. यानि कि हम दोनों मेंसे कोई एक कर सकते हैं. इसका यह मतलब है. आइसी Neither of the girls. यानि कि दोनों लड़कियों मेंसे कोई भी लड़की नहीं. तो जब Neither का मतब 2 के लिए है, Manufact right. इदर का मतब दो के लिए है. अब थोग और एक लिए आग जलते हैं. जो हमें आगे बढ़ने ons कि हम यंहें नेक्स्त क्या पट्ने है हे. Each क्या होता है और Every क्या होता है? Each का मतलब होता है हर एक. हर एक को क्या बोलते हैं Each Each English में दो के लिए भी यह है तो से ज़्यादा के लिए भी है जिसे दो लड़के हैं मैं बोलता हूँ कि ये दोनों के दोनों ये भी और ये भी ठीक है ना मालो इसका नाम है A इसका नाम है B तो मैं बोलूँगा A भी और B भी तो मैं क्या बोलूँगा Each of them ऐसी मुलता हूँ एक दो तीन चार पाँच लड़के हैं यहाँ पर मैं इस सब के सब ये भी ये भी ये भी ये भी ये भी तो मैं इसको कैसे बोलूँगा Each Each of them तो हमें क्या समझने है Each किसली होता है English में दो लोगों के लिए भी लिखायता है दो से ज़्यादा के लिए भी लिखायता है Each किसली लिखायता है दो के लिए भी है दो से ज़्यादा के लिखायता है Each of the two boys Each of the two boys क्या मतलब है दोनों के दोनों लड़के तो दोनों को बात हो रही है क्या लिखा जागा each of the two boys ऐसी मैं कोर्शन इस लिखता हूँ each of the five boys each of the five boys तो यहां पर कहा है कि पंचो के पंचो लड़के तो each दो के लिए भी है दो से ज़्यादा के लिए भी है every का दो से ज़्यादा के लिए होते है दो के लिए ने होता है every अगर दो लड़कों की बात लिए तो हम each लिखते है वहाँ पर हमें every का इस्तेमाल नहीं कर सकते every है यह सब के सब ठीक है ना each में तो हर एक को अलग से इशारा किया जा रहा है every को collective लिखा यह सब के सब every every of them each भी singular है every भी singular है तो हमने क्या क्या पर लिए रवाइस करते हैं एक में लगेगा either दो में से किसी एक को चुनने के लिए neither दो को मना करने के लिए any दो से ज़्यादा में से एक को चुनने के लिए none दो से ज़्यादा को मना करने के लिए each either neither either neither any यह सब के सब singular होते है नन, singular भी होता है, plural भी होता है और each दो के लिए भी है, दो से ज़्यादा के लिए भी है every दो से ज़्यादा के लिए है, ये दोनों भी कहें singular है अब प्रैक्टिस करके देखते हैं, देखते हैं, अब देखो देखो यहाँ पर देखते हैं, neither of the five students is laborious ये sentence गज़त लिखा हुए, कारण के है, क्योंकि neither दो लोगों के लिए है, पांच के लिए लिखा नहीं ज़कते हैं, इसलिए sentence गज़त है लेकिन ज़्यादा के लिए none होता है, इसलिए सही है neither of these two girls is active, तो दो हैं, तो दो के लिए निदर लिखा जाँ गा, none नहीं लिखा जाएगा, नन लिखा जाएगा, नन लिखा जाते है दु से ज्यादा ऑगे लिए और निदर लिखा जाते है, तो इसलिए geliyor sentence गलत है cases, यहां पर दिखा है, तो यहाँ पहे का है, either of these two दो पेंस की बात हो रही है और दो के लिए इदर लिखा जाना तो यह सही सेंडेंस है क्योंकि इदर दो के लिए है इदर ओवी इस थ्री पेंस थी के लिए इदर का लगाना गलत तो यह गलत सेंडेंस है और यह हमने पढ़ लिया कि यहां पर लिखा है either of these three girls इनके लिए either का लगाना गलत है तो any, any, anyone यानि कि any दो से ज़्यादा के लिखा है अगर ज़्यादा में से किसी एक की बात करनी है तो आप any लिखते हो तो यह correct sentence है तो अगर यहां पर four books की बात हो रही है लेकिन यहां पर either लगा दिया है हमने तो यह sentence गलत हो गया ठीक है ना तो यह हमने point पढ़ लिया कि either का क्या मतलब है neither का क्या मतलब है यह सब हमने पढ़ लिया अब एक step पूरा के चलके देखते हैं क्या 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 यहां पर निकल रहा है ऐसी देखो both word कि skill English में both word दो के लिए होता है both of the students low के लिए all का इस्थेमाल नहीं किया जाता अगर आप दो की बात कर रहे हैं तो बहुत लिख होगे दो से ज़्यादा की बात कर रहे हैं तो all लिख होगे तो यहां पर example का given है यहां पर five girls की बात हो रही है तो इन के लिए all लिखा जाएगा all the five girls both of the five girls से लिखना गलत है both दो के लिए होता है five के लिए both लगाना गलत है all लिखा जाएगा ऐसी और दिखते है देखो यहां पर का लिख है every every word हमने पड़ा था English में दो से ज़्यादा के लिए तो यहां पर five students की बात हो रही तो every का लगाना सही है दो के लिए every का लगाना गलत होता है दो के लिए क्या लिखा जाता है each लिखा जाता है तो यह correct हो गया sentence इसी तरह से आगे हम देखते है अब यहां पर के लिखा है dash of the two cows gives ten liters of milk तो दो गायों में से दो गायों की बात हो रही है अब दो के लिए every दो के लिए नहीं लिखा जाता तो दो के लिए each लिखा जाएगा तो answer is each dash of these two boys may stand first अब यहां पर दो प्रशन है इधर भी है और any भी है यहां पर हम दो की बात कर रहे है दो के लिए either लिखा जाता है any नहीं लिखा जाता इसी दो के लिए तो यह answer नहीं हो सकता answer is none ऐसी I did not buy dash of the three pens अब यहां पर three pens की बात हो रही है हमारे options है either है और any है तो इधर तो दो के लिए इसलिए either answer नहीं हो सकता anyone लिखा जाएगा he was healthier than dash of his two brothers यहां पर दो भाहियों की बात हो रही है दो के लिए either लिखा जाएगा any नहीं लिखा जा सकता anyone गलत है either का लिखना सही है dash of the two pencils will do तो यहां पर दो पैंसल्स की बात हो रही है तो any नहीं लिखा जाएगा either लिखा जाएगा dash of the two boys first print दो लोग की बात हो रही है इसलिए none नहीं लिखा सकता none दो से ज़्यादा के लिए होता है neither ऐसी dash और three sisters married तो तीन की बात हो रही है neither दो के लिए होता है यह answer नहीं हो सकता none dash of the five teams may win five की बात हो रही है either दो के लिए होता है either answer नहीं हो सकता answer is any तो यह इस तरह से में पढ़ लिया तो revise करते है either किस के लिए यह दो में से एक को चुनने के लिए neither दो को मना करने के लिए any ज्यादा में से को चुनने के लिए none ज्यादा को मना करने के लिए either, neither, any सब singular है none दोनों होता है singular भी होता है plural भी होता है each और every singular है each दो के लिए, दुस्यादा के लिए every dosirah के लिए तो यह I hope आप पर समझा आ गया होगा we'll continue further in the next lecture thank you